हेलो सब गाइस किसो आप सो मेरे नाम है पीशक और गाइस आज के एस वीडियो बम करने वाले हैं M30S का बैटरी चार्जिंग टेस्ट और देखेंगे कि यार यह जो फोन है यह कितना टाइम लेगा यहां पर 0-100% चार्ज होने में बाइदर गाइस इस फोन में जो बैटरी है वो 6000 mh की है तो यह काफ़ जादा इंटरस्टिंग हो जाएगा जानना कि कितना टाइम लेगा यह फोन चार्ज होने में तो यार मैंने इस फोन का डिफॉल्ट जो बॉक्स में चार्ज राता है 15W का Adaptive Fast Charger वही यहाँ पर यूस किया है और मैंने यहाँ पर कर लिया है इस फोन को प्लग और इस फोन एकदम डेट है यानि कि 0% बैटरी है इस फोन के अंदर अब मैंने यहाँ पर कर दिया है Power Source को On और देखते हैं यार 10 मिनिट बाद हमारा फोन कितना यहाँ पर चार्ज हो जाता है तो guys after 10 मिनिट हमारा फोन 7% यहाँ पर चार्ज हो गया था और उसके बाद guys after 15 मिनिट हमारे फोन में 11% बैटरी यहाँ पर चार्ज होई थी आदे घंटे बाद की हम यहाँ पर बात करें तो phone में 21% बैटरी यहाँ पर चार्ज होई थी 45 minutes बाद जब मैंने देखा तो 31% हमारा phone चार्ज होआ था After 60 minutes guys हमारा phone 42% यहाँ पर चार्ज हो गया था After 1 hour 15 minutes हमारे phone में 51% बैटरी थी और 1 hour 30 minute के बाद गए 61% हमारा phone चार्ज हो गया था 1 hour 45 minute के बाद हमारे phone में 71% बैटरी यहां पर थी 2 hours के बाद गए से हमारा phone 82% तक यहां पर चार्ज हो गया था 2 hour 15 minutes के बाद हमारे phone में 91% बैटरी यहां पर चार्ज हो गयी थी 2 hours 25 minutes के बाद हमारे phone में 96% बेटरी यहाँ पर चार्ज हो गई थी और after 2 hours 37 minutes हमारा phone यहाँ पर 100% चार्ज हो गया था जो कि एक बहुत ही impressive timing है एक 6000 mh बेटरी वाले phone के लिए तो यार बहुत ही कमाल की charging speed समय देखने के लिए मिल गई है हमारे m30s में 6000 mh बेटरी होने के बाद भी तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बैल आइकन को दबा देना एसी एमेजिंग वीडियो उसके लिए यार प्लीज वीडियो को लाइक करते ना काफी टाइम लगाता है इस वीडियो को बनाने के लिए तो मैं में लोगाना के सब्सक्राइब वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक केर